Hi friends, welcome to Priya's DIY channel और मैं हूं प्रिया। आज मैं आपके साथ मोटापा यानी कि बढ़े हुए वज़न को बहुत ही आसानी से कम करने का नुस्खा शेयर करूंगी। ये एक ऐसा ड्रिंक है जो आप अपनी भाग दौड़ वाली बिजी लाइफस्टाइल में काफ़ी कम एफर्ट्स देकर बना सकेंगे, जिसके चलते आपके पेट की चर्बी या बॉडी में जमा एक्सेस फैट का पिघलना स्टार्ट हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को भी ऑन करना बिल्कुल मत भूलना। तो इस ड्रिंक को बनाने के लिए हमें चाहिए कोकम। ये इंडियन कुकिंग में ज़्यादातर दाल या फिर करी बनाने के लिए लिया जाता है, लेकिन इसका वेट लॉस में मेन काम है बॉडी में से टॉक्सिन्स को बाहर निकालना। साथ ही इसमें हाइड्रोक्सिल सिट्रिक एसिड यानी कि एच सी ए होता है, जो कि भूख को कंट्रोल करना यानी कि हमारी बार बार भूख लगने की और ज़रूरत से ज़्यादा खा लेने की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करता है, जिससे वेट लॉस प्रमोट होने में आसानी होती है। तो आपको इन एक कप कोकम को धोकर आधे ग्लास पानी में दो घंटों तक सोक करने के लिए रखना है और दो घंटे बाद कोकम को पानी के साथ ही ग्राइंडर में डालकर अच्छे से चला लेना है। अब एक बर्तन में आधा लीटर पानी लें और इसमें इस कोकम के मिक्सचर को ऐड कर दें। अगर आपको डायबिटीज़, हाई ब्लड प्रेशर की वजह से वेट गेन हुआ है तो ये आपके लिए बेस्ट है, क्योंकि ये स्ट्रेस लेवल को भी कंट्रोल करता है, साथ ही बॉडी में से ग्लूकोज लेवल को 50% तक रिड्यूस करता है। इसे हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर बीच-बीच में कुछ देर चलाते हुए इसमें ऐड करना है चार से पाँच छिलके वाली इलायची। दोस्तों, इलायची मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करके वेट लॉस प्रमोट करता है। अब इसमें डालें एक टेबलस्पून भुने हुए जीरे का पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और लास्टली वन टीस्पून दालचीनी का पाउडर। ये सभी चीज़ें थाइस और स्टमक के फैट को बर्न करने में काफ़ी बेनिफिशियल है। इस मिक्सचर को हमें हाफ से हाफ क्वांटिटी यानी कि 100 से 150 एम एल बच जाए तब तक पकाना है। इसमें करीब 10 से 12 मिनट लग सकते हैं। अब करीब 12 मिनट बाद हमारा कोकम वेट लॉस ड्रिंक बनकर रेडी है। अब इसे कम्प्लीटली ठंडा होने दें और जब ये ठंडा हो जाए तब इसे किसी ग्लास के जार में छान कर निकाल लें। इसमें ऐड करें हाफ नींबू का रस और दो टेबलस्पून हनी यानी कि शहद। बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो अब जानते हैं इसे कैसे और कब पीना है। इसके लिए एक ग्लास नॉर्मल पानी लें और इसमें दो बड़े चम्मच इस कोकम के मिक्सचर को ऐड कर लें। ये फैट लॉस में तो बेनिफिशियल है ही, ऊपर से काफ़ी टेस्टी भी लगता है। इस ड्रिंक में अब आपको कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आपने बस इसे रोज़ाना सुबह खाली पेट और शाम को डिनर के एक घंटे पहले पीना है। साथ ही ध्यान ये रखना है कि डिनर हमेशा साढ़े सात से आठ बजे से पहले कर लें और इस ड्रिंक को आप शाम को छः से सात बजे के बीच में ले लें।
इस ड्रिंक को पीते ही ये बॉडी में फैट बर्निंग प्रोसेस को स्टार्ट कर देगा, साथ ही आपको एनर्जी भी फील होगी। रोज़ाना इसे आपको पाँच से सात दिनों तक लेना है। इससे आप बहुत ही आसानी से कम से कम तीन से पाँच किलो तक का वेट लॉस कर पाएंगे। साथ ही बस आपको ध्यान ये रखना है कि अगर आप सच में वेट लॉस को लेकर सीरियस हैं तो प्लीज़ एटलीस्ट इन पाँच से सात दिनों तक जंक फूड, डेजर्ट्स या फिर वाइट राइस को स्ट्रिक्टली अवॉइड करें, क्योंकि इन चीज़ों को अगर आप लेते रहेंगे तो आपको इससे कोई भी खास बेनिफिट्स नहीं दिखेंगे। ये मैं अपने खुद के एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ। इस ड्रिंक को आप हमेशा फ्रिज में रखें और आठ दिनों के अंदर ही इसे फिनिश कर दें। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वेट लॉस रेमेडी। वीडियो को लाइक करके शेयर करें, साथ ही कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।